हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका यूट्यूब के नंबर वन pharmacy चैनल पे। सब्सक्राइब कीजिए LearningPharmacy चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट pharmacy वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, ये सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री होता है, इसके लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना होता है। बस आपको ये रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा चैनल पर, उस पर क्लिक करना होगा तो आप सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को, और फिर आपको ये बेल आइकन होगा उस पर क्लिक करना होगा ताकि जो भी हम वीडियोज़ डालें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल पाएँ। दोस्तों, हर वीडियो आप तक पहुँचाने में हमें हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, तो प्लीज़ आप भी हमारा सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि बहुत से लोग हमारे साथ जुड़ पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का सेशन। सो हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में कवर करेंगे अपनी Q&A series का पार्ट फोर्थ, जिसमें हम देखिए कौन कौन से क्वेश्चंस कवर करेंगे जो आपके थ्रू हमसे पूछे गए हैं। Tentative date for D pharmacy B pharmacy entrance exam. तो बहुत सारे स्टूडेंट हमसे ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या Tentative date होती है D pharmacy B pharmacy entrance exam, तो उसके बारे में देख लेंगे। Then tentative month for yearly semester exam for D pharmacy B pharmacy in your colleges college, तो बहुत सारे स्टूडेंट हमसे ये भी क्वेश्चन करते हैं, इसके बारे में देख लेंगे। And D pharmacy B pharmacy total fees. सुना देखिए देख लेते हैं tentative month for D pharmacy B pharmacy entrance exams. तो क्या मंथ होता है देखिए टेंटेटिव देख लेते हैं। The entrance exam of D pharmacy and B pharmacy will be held between April to July according to the annual examination calendar of the respective institution. तो देखिए जो ENTRANCE_EXAMS बेसिकली जो होते हैं d pharmacy b pharmacy के, वो April to July के बीच में होते हैं। देखिए ये रेंज होती है, इन, इन, ज़्यादातर एग्ज़ाम जो है वो मई से जून के बीच में होते हैं, बट ये रेंज होती है, कभी कभार वो अप्रैल में हो जाते हैं, कभी कभार वो लेट कंडक्ट होते हैं जैसे जुलाई तक जाते हैं, तो इनके ही बीच में होते हैं। देखिए बहुत सारे बच्चे हमसे ये क्वेश्चन पूछते हैं, तो ये इसका आंसर है कि April to July के बीच में आपको फॉर्म्स जो है वो चेक करने होते हैं D pharmacy B pharmacy entrance exam के। तो देखिए the result will be announced between June to August depending on the institution schedule. तो रिजल्ट अनाउंस होते हैं इनके जून से अगस्त के बीच में। Then you have to check the website of the respective college और institute for the latest updates. तो अगर आपको किसी भी ENTRANCE_EXAM में पार्टिसिपेट करना है तो आपको उस कॉलेज का या उस इंस्टीट्यूट का जो वेबसाइट है उसको रेगुलर अपडेट करना करना पड़ता है ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। हम अपने community टैब पे भी डालते हैं जो लेटेस्ट हम वैकेंसीज होती हैं वो, और हम हम अपने community टैब पे और भी बहुत सारे क्वेश्चंस अपलोड करते हैं। तो अगर आप फॉलो नहीं कर रहे हैं हमारे community टैब को तो प्लीज़ आप उसे भी फॉलो कीजिए, आपको बहुत बेनिफिट होगा आने वाले फ्यूचर में। देखिए देख लेते हैं tentative month for semester exam of D pharmacy और B pharmacy in your college. तो बहुत सारे बच्चों के बच्चों की क्वेरीज होती है, एक ये भी क्वेरी होती है कि हमारे कॉलेजेस कॉलेज के सेमेस्टर exams कब होंगे और ईयरली एग्ज़ाम कब होंगे। तो देखिए पहले सेमेस्टर exams के बारे में देख लेते हैं। थ्योरी एग्ज़ाम होता है, देखिए फॉर एग्जांपल अगर फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम है तो देखिए हर साल दो एग्ज़ाम होते हैं, हाफ ईयरली एग्ज़ाम इसको इनको कहा जाता है। तो अगर फर्स्ट ईयर एग्ज़ाम है तो मानिए मान लीजिए फर्स्ट सेमेस्टर एग्ज़ाम है उसका, तो वो हेल्ड होगा बिटवीन नवंबर टू जनवरी के बीच में, मोस्टली दिसंबर में होते हैं, बट एक रेंज दी गई है, नवंबर टू जनवरी के बीच में एग्ज़ाम्स होते हैं। और सेकेंड सेमेस्टर एग्ज़ाम है अगर फर्स्ट ईयर का तो वो हेल्ड होगा बिटवीन अप्रैल टू जून। तो इस तरह से होता है। मान लीजिए सेकेंड ईयर एग्ज़ाम है तो ये थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर बन जाएगा एंड सो ऑन। इसी तरह से एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं। देन प्रैक्टिकल एग्ज़ाम जो होते हैं वो डिपेंड करता है on colleges, some time held before the theory exam and some time held after the theory exam. तो इस तरह से देखिए कंडक्ट किया जाते हैं सेमेस्टर exams. अब देखिए देख लेते हैं हम अपने ईयरली exams देख लेते हैं। देखिए सेमेस्टर एग्ज़ाम का रिजल्ट हमने डिस्कस नहीं किया था कब निकलते हैं। देखिए सेमेस्टर एग्ज़ाम का मान लीजिए अगर फर्स्ट सेमेस्टर एग्ज़ाम जैसे हमने देखा नवंबर टू जनवरी के बीच में होता है तो उन, उसका रिजल्ट जो आएगा वो बिटवीन जैन टू फेब के बीच में आता है। देखिए जनवरी टू फेबररी के बीच में उसका रिजल्ट आता है। एंड सेकेंड सेमेस्टर एग्ज़ाम जो होता है उसका रिजल्ट आता है बिटवीन जून टू जुलाई। तो ये डिपेंड करता है इंस्टीट्यूशंस पे, अलग अलग कॉलेजेस पे डिपेंड करता है कि वो कब अपने रिजल्ट अनाउंस करते हैं। तो ये भी आपके कॉलेजेस पे डिपेंड करता है। देखिए देख लेते हैं tentative month for yearly exams of D pharmacy और B pharmacy in your college कब होते हैं। देखिए ईयरली exams, तो देखिए सबसे पहले practical exam depend on colleges, some time held before the theory exam and some time held after the theory exams. तो ये पूरी तरह कॉलेजेस पे डिपेंड करता है, कभी कभी वो थ्योरी exams के पहले कंडक्ट करते हैं, कभी कभी वो थ्योरी exams के बाद कंडक्ट करते हैं practical exams. Then tentative month अगर हम देखें तो बिटवीन अप्रैल टू जुलाई के बीच में ये exams होते हैं। अगर कॉलेजेस जो है पहले कंडक्ट करते हैं प्रैक्टिकल एग्जाम थ्योरी के थ्योरी थ्योरी से पहले अगर प्रैक्टिकल एग्जाम होते हैं तो वो April between April to May के बीच में हो जाते हैं। अगर थ्योरी के बाद होते हैं तो वो बिटवीन जून टू जुलाई के बीच में कंडक्ट किए जाते हैं। देन थ्योरी exams कब होते हैं? देखिए held between April to June depending on the institutions. तो अप्रैल टू जून के बीच में होते हैं, बेसिकली मई में होते हैं ज़्यादातर ये थ्योरी exams, बट ये रेंज दी गई है आपको क्योंकि अलग अलग कॉलेजेस के अलग अलग टाइम पे थ्योरी exams होते हैं। देन रिजल्ट्स कब अनाउंस होते हैं? देखिए result will be announced between June to August. तो इसके बीच में रिजल्ट अनाउंस होता है। देखिए लास्ट हमारा क्वेश्चन था annual fee structure for D pharmacy and B pharmacy. तो बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन होता है कि कितनी टोटल फीस कितनी लगती है इन ये D pharmacy and B pharmacy में। तो देखिए d pharmacy में अगर हम देखें, अगर हम गवर्नमेंट कॉलेजेस की बात करें तो between five thousand to ten thousand per year तक होती है गवर्नमेंट कॉलेजेस में। और अगर हम प्राइवेट कॉलेजेस की बात करें तो thirty thousand to forty thousand plus per year होती है। ये भी देखिए इंस्टीट्यूशंस पे डिपेंड करता है कि वो किस तरह से वो कितनी फ़ीस चार्ज करते हैं। तो ये आपको एक रेंज दी गई है। अगर हम दूसरी तरफ b pharmacy की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेजेस की फ़ीस जो होती है वो thirty five thousand to forty thousand plus per year होती है। और अगर हम बात करें प्राइवेट कॉलेजेस की तो उनकी fees seventy five thousand to ninety thousand plus per year तक होती है। देखिए ये प्राइवेट कॉलेजेस में बी pharma pharmacy की फ़ीस बहुत सारे कॉलेजेस में बहुत ज़्यादा भी होती है, वन लाख टू टू लाख तक भी होती है। तो ये पूरी तरह डिपेंड करता है कॉलेजेस पे और इंस्टीट्यूशंस पे। So thanks for watching. Next video में हम कवर करेंगे अपनी Q&A series का पार्ट फाइव, उसे भी आप प्लीज़ ज़रूर देखें जिसमें हम आपके थ्रू पूछे गए क्वेश्चंस का आंसर करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल में पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया होगा, उस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है तो नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं।
ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों, LearningPharmacy पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।